Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, हम लोग अक्टूबर के फर्स्ट वीक के बिल्कुल क्लोज आ चुके हैं। 6 अक्टूबर आज की डेट है और कल है सेवेंथ ऑफ अक्टूबर, यानी कि अक्टूबर का जो फर्स्ट वीक है वो अब कंप्लीट होने वाला है। और अगर आप लोगों ने मेरी थर्टीएथ ऑफ सितंबर की वीडियो देखी होगी तो आप लोगों को यह कंफर्म होगा कि उस वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ बिल्कुल कंप्लीट तरीके से डिस्कस किया था। फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर आप लोगों को ऐसे ही अप एंड डाउनफॉल दिखाई देगा, लेकिन मेजर वॉर का जो इफेक्ट आया उससे हम लोगों को डेडिकेटली मार्केट जो है वो डाउन दिखाई दी। लेकिन सेकेंड वीक ऑफ अक्टूबर बहुत बेटर रहने वाला है। मे बी 14 या 15 अक्टूबर तक bitcoin will be cross 65,000 और 66,000 डॉलर स्लैब। अक्टूबर का जो लास्ट थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर तक, या फिर हम लोग थर्ड और फोर्थ वीक की बात करें अक्टूबर की, वो और भी बेटर रहने वाला है। Maybe bitcoin will cross 70 और 75,000 डॉलर स्लैब। ये मैं आप लोगों को एक मिनिमम रेंज बता रहा हूं। मे बी bitcoin आपको इससे ऊपर भी दिखाई दे, अदरवाइज 65,000 से लेकर 72 और 73,000 डॉलर के स्लैब पर नो डाउट दिखाई देगा ही देगा अक्टूबर के लास्ट तक। इससे ऊपर ही जाएगा, इससे नीचे का कोई भी मतलब कैंडल जनरेट नहीं हो रहा। क्लियर? लेकिन bitcoin के इंप्रूवमेंट से जिन इकोसिस्टम पर इंपैक्ट आने वाला है आपको वो समझने हैं। और मैं आप लोगों को इस वीडियो में एक ऐसी पिक दिखाने जा रहा हूं जिस पिक से मैं आपको इस टाइम बुल रन में तीन ऐसे इकोसिस्टम है जिन इकोसिस्टम के अगर आप meme coins पर फोकस करते हो, इवन सिंपली आप उन इकोसिस्टम के नेटिव टोकन पर भी फोकस करते हो, तो ये बुल रन आप लोगों के लिए एक यादगार बुल रन बन जाएगा। So let's start with the particular pick, और उसके बाद इस पूरी वीडियो के अंदर मैं आपको जो हिंट देने जा रहा हूं या जो क्लियर करने जा रहा हूं उसको ध्यान से समझने की पूरी कोशिश कीजिएगा। So let's start the video. देखिए my friends, ये है वो pick, total transactions in September. Okay, अभी अक्टूबर का फर्स्ट वीक कंप्लीट होने वाला है। हम लोगों ने सितंबर में जितनी भी मतलब blockchain पर ट्रांजैक्शंस हुई हैं और जिस जिस blockchain पर जितनी ट्रांजैक्शन हुई है उसका एक पिक ट्विटर पर शेयर की जा रही है। वो पिक मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं और इस पर्टिकुलर पिक्चर से आप लोगों को जो समझना है वो अब आपको प्रॉपर ध्यान देना है। देखिए इस पिक के अकॉर्डिंग सितंबर मंथ में solana एक ऐसी layer 1 चेन है जिस पर 827 मिलियन ट्रांजैक्शन हुई है और उसके बाद सेकंड रैंकर जो layer 1 चेन है वो है sui, जिस पर 209 मिलियन ट्रांजैक्शन हुई है और थर्ड जो है वो है 167 मिलियन। ओके, तो अगर आप टॉप 3 चेन को इस टाइम पर देखें layer 1 में, सोल, सुई एंड ट्रोन। बिल्कुल डायरेक्ट इंडिकेटर सोल, सुई और ट्रोन का जो ये नेटिव टोकन है, जैसे हम टी आर एक्स बोलते हैं, सुई का सुई है, सोल solana का सोल है, ये तीनों टोकन आप लोगों को बुलरन में बहुत बड़े इंपैक्ट रिजल्ट के साथ देखने वाले हैं। सुई बाय करना आपके लिए बहुत बेटर रिजल्ट वाला प्रोजेक्ट बनेगा, इवन ट्रोन बाय करना, इवन solana बाय करना। लेकिन solana, सुई और ट्रोन में जो डिफरेंस है वो आप समझिए। सोल जो है ऑलरेडी 150, 140 डॉलर के स्लैब पे है एंड जो हाईएस्ट ब्रेकआउट लेवल है वो 1500 डॉलर तक का है। इट मींस 10 और 11x। सुई एक से दो डॉलर के बीच में है, 1.7 डॉलर है। मे बी सुई यहां से मिनिमम 50x के रिटर्न देने के लिए रेडी है। ट्रोन 0.10, 0.20 के आसपास है, आईएनआर में 10 से 12 रुपए, 13 रुपए की रेंज में है। ट्रोन में भी एक ऐसी कैपेबिलिटी रखता है जिस हिसाब से ट्रोन में सितंबर मंथ में ट्रांजैक्शन हुई है, इस हिसाब से Tron will be cross one dollar slab. But अभी अगर हम अक्टूबर में देखें, जो ट्रोन के अंदर जो सबसे बड़ा इंपैक्ट उसके मीम कॉइन में आया है, वो मीम कॉइन का इंपैक्ट अब कम होता जा रहा है। बट जैसे ही सेकेंड वीक ऑफ अक्टूबर लगेगा या maybe third week of October, Tron के अंदर दोबारा से एक बहुत बड़ा इंपैक्ट देखने को मिलेगा। तो ट्रोन के जो मीम कॉइन है जैसे suncat, rock, ivfun, bull, sundog, इसके अंदर आपको एक बहुत बड़ा बुलिश सेंटिमेंट दोबारा देखने को मिलने वाला है। अब यहां पर सोल, सुई और ट्रोन के नेटिव टोकन के साथ साथ आपको इनके मीम कॉइन पर भी फोकस रखना है। जैसे solana के अगर मैं इस टाइम पर टॉप मीम कॉइन की बात करूं, बोंक है, विफ है, बॉम है। और मैं कई बार solana में जब मीम कॉइन की बात होती है तो मैं आप लोगों के साथ गोम, गेम ऑफ मीम, इस प्रोजेक्ट की बात भी करता हूं, लो कैप जेम की। एक एक प्रोजेक्ट ध्यान से सुनना इस वीडियो में। ऐसी solana में एक मायरो बनता है, ऐसी solana में एक लो कैप जेम ड्यूको भी बनता है, ड्यूको, मायरो। इसके अलावा दा विंसी ने जो अपना डेडिकेटेड मीम कॉइन लॉन्च किया हुआ है सोल पर, वेफल्स। दूसरा चीम्स, ये वो प्रोजेक्ट है जो मैंने आप लोगों के साथ काफी वीडियो में शेयर किए हैं और ये सभी प्रोजेक्ट सोल बेस्ड हैं। Start with विफ, बॉन्क, पॉपकैट आप देख चुके हो। देन हम अंडर वैल्यूड में आए तो गोम बनता है, गेम ऑफ मीम, देन ड्यूको, उसके बाद मायरो, उसके बाद वेफल्स, देन चीम्स। ये वो प्रोजेक्ट हैं जो solana के टॉप मोस्ट मीम कॉइन है, जिनके बैकएंड में स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी है। अब यहां पर ट्रोन में अगर आप आते हो तो ट्रोन में suncat, sundog, rock, ivfun, CZC, bull, T bull, ये वो मीम कॉइन है जिनके अंदर एक बार फिर से काफी बड़ा फ्लो दिख सकता है। अब यहां पर अगर हम नजर डालें फिफ्थ वाली blockchain पर तो वो है बेस, जिसमें 102 मिलियन ट्रांजैक्शन हुई है। Base chain मेरे हिसाब से काफी बड़ा कमबैक करेगी, क्योंकि इस टाइम पर अगर आप बेस और नियर प्रोटोकॉल में ट्रांजैक्शन डिफरेंस देख रहे हो तो वो 26 मिलियन का है। एंड मे बी बेस जैसे ही बुलरन की स्टार्ट होती है, Base may be flip Near protocol transaction और ये फोर्थ रैंक पर आएगी। और Base chain के मैं हमेशा आपको तीन जो टोकन है वो हमेशा रिकमेंड करता हूं, Brett, Degen एंड मोग। Degen के आप ऑलरेडी लिस्टिंग देख चुके हो कॉइन बेस में, मोग और Brett, इनकी लिस्टिंग नो डाउट इस साल 2024 एंड होने तक कॉइन बेस में हो जाएगी। एंड Brett में वो पावर है जो कहीं ना कहीं पर आज की डेट में फ्लोकी, शिबा, पैपे, बोंक इन सबको फ्लिप करने की ताकत रखता है। ओके, तो Brett, degen एंड मोग ये टॉप मोस्ट चॉइस है। अब यहां पर हमें दो ऐसी चेन, अगर मैं टॉप फाइव की बात कर रहा हूं, जैसे हम लोगों ने स्टार्ट टॉप थ्री से किया था, टॉप फाइव में आए तो सेकंड नंबर सुई 209 मिलियन और फोर्थ नंबर नियर 128 मिलियन। ट्रोन, solana और बेस, इनके meme coins हम लोग को ऑलरेडी काफी चीजें पता है और काफी सारे meme coins हम लोग देख चुके हैं, बट सुई और नियर, अब हम लोग इसको भी एक्सप्लोर करते हैं कि सुई बेस कौन से meme coins बन सकते हैं। तो ऑलरेडी देखिए कल वाली वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को movepump.com ये एक ऑफिशियल वेबसाइट बताई थी जिस पर सुई बेस meme coins लॉन्च हो रहे हैं। और यहां पर आप देख सकते हैं, मैंने आपको बताया था जब आप लिस्टेड पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आप चले जाइए मार्केट कैप में, ठीक है। अब सबसे बड़ी मार्केट कैप इस टाइम पर ट्रिपल ए कैट की बनी है 14.2 मिलियन। उसके बाद सुई प्लॉप 4.2 मिलियन, देन हम बात करें वुफ, इसकी मार्केट कैप इस टाइम पर अंडर वन मिलियन है। ओके, तो अगर हम लोग सुई के इस टाइम पर इन टॉप तीन meme coins को लें और इन तीनों टॉप के meme coins में से कोई एक meme coin more than hundred two hundred million dollar की मार्केट कैप बनाता है because of Sui transaction, Sui के अलावा सुई तो है ही है, मतलब सुई तो मेरी बेस्ट चॉइस है इस हिसाब से बुल रन में, बट अगर आप meme coins पे फोकस करें तो अगर टॉप के पांच meme coins में भी आप जा रहे हैं तो जो फिफ्थ नंबर का meme coins है, मतलब फिफ्थ, फोर एंड थर्ड, इन तीनों meme coins की, even sorry third, fourth and fifth, fifth बनता है आपका कुन, ओके, तो इन तीनों meme coins की मार्केट कैप अंडर वन मिलियन है। और जो सेकंड रैंकर प्रोजेक्ट है प्लॉप, इसकी मार्केट कैप चार मिलियन की है, हालांकि पहले की मार्केट कैप भी फोर्टीन मिलियन की है। अब इसकी मार्केट कैप से अगर आप आज की डेट में ट्रोन का जो टॉप प्रोजेक्ट है उसकी मार्केट कैप कंपेयर करें तो आज की डेट में sundog की market cap more than 200 million की है और इसकी अभी सिर्फ 14 मिलियन की है। और इसकी मार्केट कैप से अगर आप solana के टॉप मोस्ट meme coin विफ की मार्केट कैप देखें तो वो ओवर वन बिलियन डॉलर बन चुका है। इट मींस सुई के meme coins के अंदर मेरे हिसाब से बहुत बड़ा स्कोप है अगर आप लोग सिर्फ टॉप के पांच छह कोई छोटा सा अमाउंट लगाकर दस बीस डॉलर या दस बीस सुई लगाकर इजीली बाय कर सकते हैं। ओके, तो मूव पंप पे आप आएंगे, सुई चेन आपने सेलेक्ट कर रखी है, यहाँ पे आपको वॉलेट कनेक्ट करना है। सुई वॉलेट आप अपने क्रोम एक्सटेंशन पे बना लीजिए या अपने मोबाइल एक्सटेंशन पे बना लीजिए, वहां सुई ऐड कीजिए और सुई के प्रोजेक्ट्स को बाय कर लीजिए अगर आपको बुल रन में एक अच्छा इंपैक्ट है। रिस्क और रिवॉर्ड है वो आपने खुद समझना है। बट अब हम लोग फिफ्थ सॉरी फोर्थ नंबर का जो नियर प्रोटोकॉल है उसका इकोसिस्टम भी देख लेते हैं। तो ये कॉइन मार्केट कैप पर मैंने इस टाइम पर नियर प्रोटोकॉल का इकोसिस्टम भी ओपन किया है। अब आप यहां देखिए नियर प्रोटोकॉल के इकोसिस्टम में मैं आपको जो तीन चार प्रोजेक्ट ऑलरेडी काफी बार रिकमेंड कर चुका हूं, जिसमें द ग्राफ, जीआरटी, एआई बेस्ड रेवोल्यूशन है और Near protocol chain based project है। देन चेन लिंक ऑलरेडी हम लोग टॉप मोस्ट प्रोजेक्ट मानते हैं। सिया कॉइन 166 के रैंक पर बहुत अच्छा प्रोजेक्ट मानते हैं। ऑन्टोलॉजी, बैलेंसर, कई प्रोजेक्ट इसके अंदर मल्टी चेन भी है। तो आप यहां पर नियर प्रोटोकॉल के जो टॉप के 6 प्रोजेक्ट हैं, जैसे start with chain link, the GRT, Maker, Siacoin, Ontology, Balancer and Band protocol, इनमें से भी आप लोग अपनी एक कोई अच्छी टॉप चॉइस बना सकते हैं। ये मैं आपको इसलिए रिकमेंड कर रहा हूं क्योंकि इस टाइम पर सितंबर मंथ में जो ये टोटल ट्रांजैक्शन हुई है, इसमें जो टॉप 5 चेन है उसको अगर आप देखें तो ये पांच, इन पांचों के पांचों के नेटिव टोकन ही अपने आप में बहुत बड़ा इंपैक्ट डालेंगे। लेकिन जो फिफ्थ नंबर की चेन है वो बेस है। ओके, तो बेस का कोई नेटिव टोकन नहीं है, तो बेस का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट ब्रेट है and no doubt coin base में लिस्टिंग से बहुत बड़ा इंपैक्ट बनेगा। मे बी डीजन में वो पावर है क्योंकि डीजन पहले लिस्ट हुआ है कॉइन बेस में, डीजन में वो, वो पावर है, मे बी वो मोग और ब्रेट दोनों को फ्लिप कर सकता है। तो ये अब आपको इस पर्टिकुलर चीजों से समझना है क्योंकि ब्लॉकचेन स्पेस में जो सबसे बड़ा यूजफुल पॉइंट है ना, वो है एक ब्लॉकचेन पर कितनी नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस हो रही है, क्योंकि उसी से कम्युनिटी डिपेंड होती है, उसी से सारी की सारी अडॉप्शन और यूटिलिटीज डिपेंड होती है। और जितनी ज्यादा ट्रांजैक्शन होती है उसी से हम लोग ये मैप कर पाते हैं कि वो ब्लॉकचेन कितनी फास्ट है, कितनी स्केलेबल है, कितनी प्राइवेट है और कितनी उसमें गैस फी लगती है। आज की डेट में हालांकि सुई जो है वो एकदम मतलब solana के कंपैरेटिवली नई ब्लॉकचेन है, लेकिन अगर आप स्पीड की बात करें, ग्रोइंग की बात करें, तो Sui may be faster, Sui is may be नहीं, sorry, Sui is faster than Solana. और मे बी आपको आने वाले 2 या 3 महीने में, मे बी दिसंबर 2024 तक सुई फ्लिप करता दिखाई दे सोल की ट्रांजैक्शंस को। और अगर ऐसा होता है, अगर इसके नियर बाय 50, 60, 70% तक भी सुई पहुंचता है, तो सुई में आपको इजीली 25-30 एक्स का रिटर्न मिलने वाला है प्राइसिंग के टर्म में। तो सुई के meme coins, ट्रोन के meme coins और सोल के meme coin, even including base meme coin, ये आप लोगों को मेरे हिसाब से मिस नहीं करने चाहिए इस बुल रन के अंदर। This is overall latest update come from today, but please keep it in mind you are in the highly volatile market, so please do your own research before buying, before starting, before investing in crypto market. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.